लहसुन।
ये देखिए दोस्तों, ये ऊटी लहसुन है। ये बंसी जी दलिया, इनके ये देख रहे हैं ऊटी लहसुन? ये उखाड़ना आज से प्रारंभ करेंगे। तो भाई साहब से पूछते हैं, ये कितने दिनों में हो गई ये उखड़ने वाली?
ये ऊटी
ये खेत पर इनका ये हो गया माल तैयार भैया।
बिल्कुल बराबर हो गया।
अच्छा ये कितने महीने में हो गया?
ये साढ़े तीन महीने कंप्लीट हो गए इसके।
ये साढ़े तीन महीने में हो जाती है कंप्लीट।
हो जाती है।
और देसी लहसुन में कितना टाइम लगता है?
देसी लहसुन में चार महीने पूरे लग जाते हैं।
और ये साढ़े तीन में मतलब पंद्रह दिन पहले आ जाती है।
हम्म।
तो इसका रेट भी अच्छा मिलता होगा फिर तो है?
शानदार। अभी दस से बारह हज़ार रुपये चल रही।
दस हज़ार से बारह हज़ार रुपये कुंटल।
हम्म।
और कहाँ की मंडी करते हैं आप?
दलोदा?
दलोदा। और ये बीज कहाँ से लाए थे आप?
ये दलोदा से लेके आए थे।
अच्छा क्या भाव लिया था पहले ही?
ये लिया था चौदह हज़ार में।
और क्या खर्चा आ गया इसका?
इसका खर्चा है पचास हज़ार रुपये बीघे के। ये पचास क्या है, इसका दवाई वगैरह का कुल मिला के एक लाख रुपए बीघे का खर्चा हो जाता है।
एक बीघे में एक लाख रुपए बीघे खर्चा हो जाता है।
हम्म।
और इसमें आमदनी कितनी हो जाती है?
आमदनी हो जाती है दो लाख रुपए बीघे की।
मतलब तीन लाख की होती है लहसुन ये एक बीघे एक बीघे में
हो जाती है। रेट रेट अगर मिल जाए तो तीन लाख की हो जाए।
तीन लाख की और एक लाख खर्चा काट दिया।
हम्म।
और कितने बार स्प्रे हुआ इसमें आपका?
इसमें तीन बार स्प्रे कर दिया।
अच्छा तो कौन सी बीमारी लगती है इसमें?
इसमें बहुत सारी फफूंद की बीमारी आती है, जड़ों से।
अच्छा जड़ों से लगती है। और उसके लिए क्या देते हैं आप जड़ों के लिए फिर?
फंगिसाइड देना पड़ता है।
अच्छा और ये ऊपर ऊपर भी बीमारी आती है इसमें क्या?
आती है ना?
ऊपर कौन सी बीमारी आती है?
थ्रिप्स की।
थ्रिप्स की थ्रिप्स के लिए क्या देते हैं आप?
थ्रिप्स के लिए देते हैं ये इमिडा।
एमिडा।
हम्म।
और कितने दिनों में ये दवाई का स्प्रे करना पड़ता है?
ऐसे तो बीमारी के हिसाब से होता है।
फिर भी आपने साढ़े तीन महीने में कितनी बार स्प्रे किया होगा?
इसका तो अभी दो महीने के बाद बाद दो महीने के होने के बाद में ही किया इसका स्प्रे तो। तीन स्प्रे उसके पहले कोई ज़रूरत ही नहीं।
अच्छा पहले कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर देसी लहसुन बोते हैं तो उसमें स्प्रे ज़्यादा होता है।
उसमें तो बहुत ज़्यादा हो जाता है।
और ये ऊटी लहसुन में स्प्रे की ज़रूरत नहीं रहती है ना?
हाँ हाँ।
अच्छा इसका बीज महंगा पड़ता है ना?
बीज बहुत महंगा आता है इसका।
बीज क्या भाव लाए थे आप?
इसका चौदह में लाए थे, चौदह हज़ार रुपये कुंटल में।
चौदह हज़ार रुपये। तो एक बीघे में कितना बीज पड़ता है इसका?
तीन क्विंटल
तीन कुंटल। अच्छा और ये आपने हाथों से चौपाई की?
हाथों से।
इसकी तो सीडल से भी होती है ना?
होते हैं, लेकिन उसका माल नहीं निकलता है सब
अच्छा ये माल इनका बहुत बड़ा बड़ा हो गया है, ये देखिए। पिछले साल भी आपने लगाई थी तो कितना उत्पादन आया था आपके एक बीघे में?
बिल्कुल लगाई थी, ऐसा ही माल निकला था। इसका तीस क्विंटल बीघे का उत्पादन आया था।
इस साल क्या आ जाएगा?
इसका आपकी बार तो कम ही आना क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी।
अच्छा अभी जैसे ठंड जल्दी चालू नहीं हुई, गर्मी थी, इसलिए इसका प्रोडक्शन थोड़ा सा कम निकलेगा ना?
हम्म ये गर्मी की वजह से थोड़ी सा डाउन आएगा आपकी बार।
आ, तो आप ये उखाड़ना चालू करोगे आप?
बिल्कुल।
और कितने दिन रहेगी खेत पर ये?
ये दो रोज।
दो रोज के बाद कटिंग चालू हो जाएगी।
हाँ।
तो ये बिल्कुल अभी तो हरी हरी दिख रही है ना, आप उखाड़ रहे हैं इसको।
बस ऐसे ही निकलती है तो।
इसका इसका टाइम ही ऐसा है।
हाँ।
अगर ज़्यादा सुखा दे तो फिर टूट जाती है।
ये अंदर ही बिखर जाती है।
अच्छा ये यहाँ से यहाँ से टूट जाती है ना?
हाँ। यहाँ से टूटती भी है और यह यहाँ से पूरा पर्दा इसका बिखर जाता है फिर।
तो फिर वो फिनिशिंग नहीं रहती है।
हम्म।
अच्छा इसलिए इसको थोड़ा नमी में उखाड़ना पड़ता है और हरा ही डंठल रहता है ना।
बिल्कुल। हरा ही रहेगा ये तो।
हरे डंठल में उखाड़ा अब देसी लहसुन उखाड़ते हैं तो बिल्कुल पीला हो जाता है, उसके बाद उखाड़ा जाता है।
हम्म। बिल्कुल पूरा सूख जाता है वो तो। हम्म।
और ये ऊटी लहसुन ऐसी है कि इसको गीला ही उखाड़ना पड़ता है और गीली ही वो मंडी होती है और बीज भी गीला लाना पड़ता है।
गीला ही उखाड़ना पड़ता है। हम्म। बीज भी गीला।
हाँ दोस्तों, इसका बीज भी गीला लाना पड़ता है और लहसुन भी गीली बेचनी पड़ती है और इसका प्रोडक्शन अच्छा आता है देसी लहसुन से। और कितने बीघे का लगाया है सर ये आपने?
शानदार प्रोडक्शन आता है। ये तीन बीघे का है।
तीन बीघे का। अच्छा चलो ठीक। ये कितने दिन पहले उखाड़ी हुई है?
ये इसको हो गया पाँच से छः रोज।
अच्छा पहले इसमें कांदे जैसा ही होगा ना ये?
हम्म बिल्कुल कंद था इसका।
बिल्कुल। हाँ अब इसमें कलियाँ छटकना चालू हो गई है ना।
हम्म।
इससे पहले आप इसका एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं ना।
बिल्कुल।
चार पाँच दिन पहले थोड़े से उखाड़ के देख लेते हैं उसमें कली खुली या नहीं।
हाँ।
अब इसमें कलियाँ खुलने लग गई है ना।
बिल्कुल पूरी खुल गई इसमें कलिया।
अच्छा इसका मालूम पड़ जाता है तीन से चार दिन पहले ही कि लहसुन कब उखाड़ना है।
हम्म।
तो इन्होंने पहले ही उखाड़ के रख ली और आज इनकी लहसुन उखड़ जाएगी है।
ये।
ठीक, धन्यवाद सर आपका।
ठीक है।